नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। किसान भाइयों, आप हमेशा से कीटनाशकों का प्रयोग अपनी फसलों पर करते होंगे, पर क्या कभी आपने सोचा है कि कीटनाशक दवाओं पर EC या SC क्यों लिखा होता है? तो आइए आज हम बात करते हैं कि किन प्रकार की दवाओं पर EC तथा किन प्रकार की दवाइयों पर SC लिखा होता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। किसान भाइयों, जब भी हम कोई इंसेक्टिसाइड लेते हैं तो उस पर EC या SC लिखा होता है। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं EC Formulation यानी कि इमल्सिफाइएबल कॉन्सेंट्रेट दवाओं के बारे में। तो EC Formulation वाली दवाइयाँ पानी के जैसी बिना रंग वाली होती है। दूसरी बात, EC Formulation वाली दवाओं में जो केमिकल होता है वह बहुत ही एक्टिव होता है और इस फॉर्मुलेशन वाली दवाइयाँ बहुत ही कम समय में पानी में घुल जाती है तथा तुरंत पूरे घोल का रंग सफ़ेद कर देती है। इन दवाइयों का असर ज़्यादा दिनों तक फसलों पर नहीं रहता है। जैसे कि प्रोफेनोफॉस साइफरमेथिन 50% EC, जब भी हम इसका छिड़काव करते हैं तो जैसे ही इसे पानी में मिलाते हैं तो यहाँ पूरे पानी का रंग सफ़ेद कर देती है और इस दवाई का खुद का रंग पारदर्शी होता है। और भी बहुत से कीटनाशक होते हैं जैसे कि क्लोरिपायरिफॉस 50% EC, पेंडिमिथिलिन 30% EC। किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं EC Formulation वाले कीटनाशकों के फायदों और नुकसान के बारे में। तो EC Formulation वाले कीटनाशक SC के मुकाबले सस्ते होते हैं तथा यहाँ पानी में आसानी से घुल जाते हैं एवं ज़्यादा एक्टिव होने के कारण यह कीटों पर इंस्टेंट यानी कि जल्दी असर दिखाते हैं। अब अगर हम इसके नुकसान के बारे में बात करें तो EC Formulation वाले कीटनाशकों को किसी दूसरे कीटनाशक के साथ मिक्स नहीं करना चाहिए, क्योंकि यहाँ ज़्यादा एक्टिव होने के कारण उनके साथ रिएक्शन कर लेते हैं। तथा दूसरा नुकसान, EC Formulation वाले कीटनाशकों को ज़्यादा टेम्परेचर, बारिश तथा घिरे हुए बादल होने पर उपयोग नहीं कर सकते हैं और करते हैं तो यहाँ अपना असर नहीं दिखा पाते हैं। मतलब हम कह सकते हैं कि जब भी हमें इंस्टेंट रिजल्ट लेना हो तब इनका छिड़काव करना चाहिए। किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं SC Formulation यानी कि सस्पेंशन कॉन्सेंट्रेट के बारे में। तो SC Formulation वाली दवाइयों का रंग सफ़ेद होता है, यह पानी में कम घुलनशील होती है तथा जो SC Formulation वाले कीटनाशक में एक्टिव केमिकल होता है वह बहुत ही सुरक्षित होता है, क्योंकि इसमें गीला पाउडर यानी कि वेटेबल पाउडर मिलाया जाता है तथा यह बहुत ही लंबे समय तक अपना असर फसलों पर दिखाता है। मतलब जब भी हमें लंबे समय तक फसलों को सुरक्षित रखना हो तब हमें SC Formulation वाले कीटनाशकों का प्रयोग करना चाहिए। किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं SC Formulation वाले कीटनाशकों के फायदों एवं नुकसान के बारे में। तो SC Formulation वाले कीटनाशक को किसी दूसरे कीटनाशक के साथ मिलाकर प्रयोग ले सकते हैं, क्योंकि SC Formulation वाले कीटनाशक में एक्टिव केमिकल बहुत ही सुरक्षित होता है, इस कारण यह किसी दूसरे केमिकल के साथ रिएक्शन नहीं करता है। SC Formulation वाले कीटनाशकों को किसी भी मौसम में उपयोग कर सकते हैं SC formulation वाले कीटनाशक में वेटेबल पाउडर यानी कि गीला पाउडर होता है, इस कारण यह पत्तों पर चिपक जाता है, जिससे यह लंबे समय तक अपना असर दिखाता है। किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं इसके नुकसान के बारे में। तो SC formulation वाले कीटनाशक EC के मुकाबले थोड़े महंगे होते हैं, परंतु इनका असर लंबे समय तक रहता है तथा हम खराब मौसम में भी इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। और हाँ, एक ध्यान देने वाली बात यह है कि यह इंस्टेंट रिजल्ट नहीं देते हैं। यदि हमें इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए तो हमें EC formulation वाली दवाओं का इस्तेमाल करना चाहिए, और यदि हमें लंबे समय तक फसलों को सुरक्षित रखना हो तो SC formulation वाली दवाओं का प्रयोग करना चाहिए। तो बस यही सब कुछ था इस वीडियो में। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद।